हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और भाई आज के वीडियो में बात करने वाले हैं मारुति की दो बेहतरीन गाड़ियों के बारे में, जो कि अपने आप में जबरदस्त value for money कही जा रही है, यानी कि मारुति Grand Vitara का SIGMA यानी कि base model versus Maruti Brezza का ZXI यानी कि सेकंड टॉप मॉडल। इन दोनों ही गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी और क्यों हम चूज कर सकते हैं, वो सारी बातें आज की वीडियो में करेंगे। क्योंकि on road price में केवल 40 से पैंतालीस हजार रुपए का जो फर्क है वही दोनों गाड़ियों में है, लेकिन फीचर वाइज कौन सी गाड़ी ज़्यादा बेटर आप लोगों के लिए साबित हो सकती है, वो सारी बातें आज के वीडियो में करेंगे। दोनों ही गाड़ियां एक ही स्क्रीन पे आप लोगों के सामने है, स्क्रीन को बड़ा करके आप आराम से देख सकते हैं। features की बात करें तो मारुति Grand Vitara के base model में LED DRLs cum turn indicator आपको इकट्ठे यूनिट में मिलते हैं, हेलोजन प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको मिल जाते हैं, जबकि Maruti Brezza में टर्न इंडिकेटर और जो डीआरएल्स हैं वो एलईडी में आपको अलग-अलग मिलते हैं और डुअल एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी आपको भाई गाड़ी में मिल जाते हैं। फोग लैंप्स कोई सी भी गाड़ी में आपको नहीं मिलते हैं। सिल्वर कलर की जो स्किड प्लेट है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको मिलती है। क्रोम ग्रिल दोनों ही गाड़ियों में मिलती है, लेकिन Grand Vitara में ज़्यादा क्रोम फिनिश का यूज आपको मिलता है। दोनों ही गाड़ियों की जो फ्रंट लुक है वो आप देख सकते हैं, कौन सी गाड़ी की लुक आपको ज़्यादा पसंद आती है। फ्रंट और साइड का जो व्यू है वो आप यहाँ से गाड़ियों का देख सकते हैं। साइड में चलें तो मारुति Grand Vitara के base model में 17 इंच के स्टील रिम और व्हील कवर के साथ में आपको टायर्स मिलते हैं, जबकि Maruti Brezza में 16 इंच के एलॉय व्हील्स आपको गाड़ी में मिलते हैं। ब्लैक कलर की जो बॉडी क्लैडिंग है वो दोनों ही गाड़ियों में मिलती है। दोनों ही गाड़ियों में 200 mm के लगभग की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको मिलती है। Grand Vitara में एबीएस, ईबीडी और ब्रेक असिस्ट के साथ में रियर में भी डिस्क और फ्रंट में भी डिस्क ब्रेक आपको मिलते हैं, जबकि Maruti Brezza में एबीएस, ईबीडी और ब्रेक असिस्ट के साथ में रियर में ड्रम और फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स आपको भाई मिलते हैं। ओआरवीएम्स की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में बॉडी कलर्ड ओआरवीएम्स आपको मिलते हैं और एलईडी टर्न इंडिकेटर्स उन्हीं के ऊपर प्लेस किए गए हैं। Grand Vitara में ए पिलर बॉडी कलर में, बी और सी दोनों ही पिलर्स ब्लैकआउट मिलते हैं, जबकि Brezza में ए, बी और सी तीनों ही पिलर्स आपको ब्लैकआउट मिलते हैं। बॉडी कलर में ही डोर हैंडल्स मिलते हैं। Grand Vitara में आपको रूफ रेल्स नहीं मिलती है, जबकि Maruti Brezza में जो रूफ रेल्स हैं वो भाई आपको मिल जाती है। साइड का और रियर का जो लुक है वो यहाँ से दोनों ही गाड़ियों का आप देख सकते हैं। अब लुक वाइज सबकी पसंद भाई अलग-अलग होती है, किसको कौन सी गाड़ी की लुक्स पसंद आती हैं। दोनों ही गाड़ियों में एलईडी टेल लैंप्स आपको मिलते हैं और दोनों ही गाड़ियां स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ में आपको मिलती है। चार पार्किंग सेंसर दोनों ही गाड़ियों में मिलते हैं और जो सिल्वर स्किड प्लेट है वो दोनों ही गाड़ियों में भाई आपको मिल जाती है। Grand Vitara में रियर कैमरा नहीं मिलता है, जबकि Maruti Brezza में रियर कैमरा आपको मिल जाता है। Grand Vitara में केवल रियर डिफोगर्स आपको मिलते हैं, जबकि Maruti Brezza में रियर डिफोगर और रियर वाइपर दोनों ही चीज़ें आपको मिल जाती है। Rear spoiler, high mount stop lamp और शार्क फिन एंटीना दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाता है। चाबी की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में रिमोट कंट्रोल चाबी आपको मिलती है लॉक और अनलॉक बटन के साथ में, और दोनों ही चाबियाँ रिमोट कंट्रोल आपको मिल जाती है। दोनों ही गाड़ियों में ड्राइवर और को ड्राइवर दोनों ही दरवाजों पे रिक्वेस्टिंग सेंसर आपको मिलता है, लेकिन यहाँ से लॉक अनलॉक करने पे जो ओ आर वी एम्स हैं वो भाई फोल्ड अनफोल्ड कोई सी भी गाड़ी में नहीं होते हैं। इंटीरियर की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में डुअल टोन के साथ में जो इंटीरियर है वो मिलता है। सिल्वर फिनिश और क्रोम फिनिश का यूज किया गया है। दोनों ही गाड़ियों में चारों पावर विंडोज मिलती है और जो ड्राइवर विंडो है one touch up one touch down और एंटी पिंच फीचर के साथ में मिलती है। और जो ओ आर वी एम्स हैं उनको अंदर से बटन दबा के आप फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं, यानी कि पावर एडजस्टेबल और पावर फोल्डेबल ओ आर वी एम्स दोनों ही गाड़ियों में आपको मिलते हैं। बोतल होल्डर दोनों गाड़ियों में दिया गया है। Grand vitara में आपको स्पीकर्स नहीं मिलते हैं, जबकि Brezza में भाई स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियों में ड्राइवर सीट की हाइट एडजस्ट करने का जो ऑप्शन है वो आपको मिलता है। दोनों गाड़ियों में फैब्रिक में ही सीट मिलती है। Brezza में जो सीट कवर है वो भाई एड ऑन कराए गए हैं। दोनों ही गाड़ियों में एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलते हैं। और ये है दोनों ही गाड़ियों के डैशबोर्ड की लुक, डुअल टोन के साथ में जबरदस्त लुक आपको दोनों ही गाड़ियों में मिलती है। लाइट के कंट्रोल्स और स्टार्ट स्टॉप का जो पुश बटन है वो ड्राइवर के राइट साइड में दिया गया है। Brezza में जो आइडल स्टार्ट स्टॉप है और ट्रैक्शन कंट्रोल है वो आपको ड्राइवर के राइट साइड में मिलता है, जबकि Grand Vitara में वो सेंटर कंसोल पे आपको मिलता है। ये है दोनों ही गाड़ियों के एम I D metre की लुक, यानी कि दोनों ही गाड़ियों में सेमी डिजिटल एमआईडी मीटर आपको मिलता है। टेम्परेचर, फ्यूल, स्पीडोमीटर और आरपीएम मीटर आपको एनालॉग दिखता है और जो बाकी की सारी इंफॉर्मेशन हैं वो आपको सेंटर में डिजिटली दिख जाती हैं। और एमआईडी में फीचर वाइज कोई ऐसा बड़ा फर्क आपको नहीं मिलेगा। स्टीयरिंग की बात करें तो Grand Vitara में आपको साउंड कंट्रोल्स मिल जाते हैं स्टीयरिंग पे, लेकिन Maruti Brezza में साउंड कंट्रोल्स, टेलीफोनिक कंट्रोल्स और साथ ही साथ जो क्रूज कंट्रोल्स हैं वो भी भाई आपको मिल जाते हैं। दोनों ही गाड़ियाँ डुअल एयरबैग के साथ में आती है। Grand Vitara में राउंड शेप स्टीयरिंग आपको मिलता है, जबकि Brezza में डी कट शेप स्टीयरिंग आपको मिलता है। दोनों ही गाड़ियों में स्टीयरिंग को आप टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। सेंटर कंसोल पे चलें तो Grand Vitara में कोई भी म्यूजिक सिस्टम आपको नहीं मिलता है, जबकि Maruti Brezza में सात इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको मिलता है, चार स्पीकर और दो ट्विटर के साथ में। Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth और यूएसबी से सिस्टम कनेक्ट हो सकता है। साथ ही साथ वॉइस कमांड सिस्टम भी आपको भाई Brezza में मिल जाता है। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल दोनों ही गाड़ियों में आपको मिलता है। Grand Vitara में केवल 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट आपको मिलता है, जबकि Maruti Brezza में 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट और उसके साथ यूएसबी पॉइंट भी आपको मिल जाता है। दोनों ही गाड़ियाँ फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती है।
लेकिन गियर नोब की जो लुक है वो Maruti Brezza की ज़्यादा बेटर लगती है। दो कप होल्डर्स दोनों ही गाड़ियों में मिलते हैं। Grand vitara में जो सेंटर आर्मरेस्ट है वो एडजस्टेबल आपको मिलता है स्टोरेज के साथ में, लेकिन Maruti Brezza में भाई सेंटर आर्मरेस्ट आपको नहीं मिलता है। दोनों ही गाड़ियों में नॉर्मल ग्लोबॉक्स कंपार्टमेंट आपको मिलता है। Manually adjustable day night IRVM दोनों ही गाड़ियों में दिया गया है। Grand vitara में सनग्लास होल्डर नहीं मिलता है, जबकि Brezza में आपको मिल जाता है। फ्रंट कैबिन लाइट दोनों ही गाड़ियों में मिलती है। Maruti Brezza में जो सनरूफ का कंट्रोल है वो भी फ्रंट में आपको मिल जाता है। वैनिटी मिरर दोनों ही गाड़ियों में फ्लिप कवर के साथ में को ड्राइवर वाली साइड में मिल जाता है, लेकिन ड्राइवर वाली साइड में Grand Vitara में ही आपको मिलता है। दोनों ही गाड़ियों में फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स मिलते हैं, लेकिन Maruti Brezza में आपको भाई जो सनरूफ है वो मिल जाती है, जो कि काफ़ी बड़ा जो रोल है वो निभाती है गाड़ी सेलेक्ट करने में, क्योंकि आज की डेट में हर आदमी अपनी गाड़ी में भाई सनरूफ चाहता है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि सनरूफ आपकी गाड़ी में हो तो सीधे तौर पे Maruti Brezza की तरफ जा सकते हैं। ये था दोनों ही गाड़ियों का फ्रंट कैबिन। रियर दरवाजे पे भी डुअल टोन का जो इंटीरियर है वो आपको मिलता है। सिल्वर फिनिश, क्रोम फिनिश का यूज किया गया है। बोतल होल्डर दोनों ही गाड़ियों में मिल जाता है। स्पीकर आपको केवल Brezza में ही भाई मिलता है पीछे। ये है दोनों ही गाड़ियों की रियर सिटिंग, और रियर सिटिंग में कोई ऐसा बड़ा फर्क आपको नहीं मिलता है। काफी आरामदायक सिटिंग दोनों ही गाड़ियों में मिलती है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट दोनों गाड़ियों में मिलते हैं, लेकिन Grand Vitara में तीन हेडरेस्ट मिलते हैं, जबकि Brezza में दो हेडरेस्ट आपको मिलते हैं। Centre armrest with cup holder दोनों ही गाड़ियों में दिया गया है, और सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाती है। Grand Vitara में रियर पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलती है, जबकि Maruti Brezza में मिल जाती है। बैठ के देखिए कि स्पेस कितना क्या है, तो दोनों ही गाड़ियों में जो स्पेस है वो बढ़िया है, लेकिन Grand Vitara में थोड़ा सा स्पेस भाई आपको ज़्यादा मिलता है। लेग रूम, थाई सपोर्ट दोनों गाड़ियों में बढ़िया यहाँ पे दी गई है। रियर एसी वेंट भी दोनों ही गाड़ियों में मिलते हैं, लेकिन Brezza में 12 वोल्ट का एसेसरी आउटलेट भी आपको भाई मिल जाता है। और रियर सीट पे बैठने के बाद डैशबोर्ड की जो लुक है वो दोनों ही गाड़ियों के आप देख सकते हैं। बूट की अगर बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में रिक्वेस्टिंग सेंसर के साथ में पावर बूट दिया गया है। Grand Vitara में 400 के लगभग का जो बूट स्पेस है वो आपको मिलता है, जबकि Brezza में 328 लीटर का जो बूट है वो भाई आपको मिलता है। और साथ ही साथ जो बूट लाइट है वो भी आपको केवल Brezza में ही मिलती है। बूट फ्लोर के नीचे दोनों ही गाड़ियों में जो स्टेपनी है वो आपको मिलती है। Grand Vitara में 17 इंच और Brezza में 16 इंच का जो स्पेयर व्हील है वो भाई आपको मिलता है। फ्रंट से लेकर रियर तक की जो इनसाइड लुक है वो दोनों ही गाड़ियों की आप यहाँ पे देख सकते हैं। इंजन की बात करें तो दोनों ही गाड़ियों में बिल्कुल सेम इंजन आपको मिलता है। चौदह सौ बासठ सीसी, एक सौ दो बी एच पी और एक सौ छत्तीस एन एम टॉर्क के साथ में। Grand Vitara की जो माइलेज है वो है 21.11 की और Maruti Brezza की है 20.15 की। तो एक किलोमीटर पर लीटर की जो माइलेज है वो विटारा में आपको भाई ज़्यादा मिलती है। Four cylinder K fifteen C smart hybrid petrol engine दोनों ही गाड़ियों में दिया गया है, यानी कि इंजन के मामले में दोनों ही गाड़ियां बिल्कुल बराबर है, कोई फर्क आपको नहीं मिलता है। इंजन गार्ड और जो बोनट डैम्पिंग है वो दोनों ही गाड़ियों में आपको मिल जाती है। प्राइसिंग की बात करें तो मारुति Grand Vitara के base model की जो एक शोरूम कीमत है वो है दस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये और एसेसरी किट अगर हम जोड़ दें तो ये गाड़ी ऑन रोड आपको पड़ेगी लगभग बारह लाख बीस हज़ार रुपए की। वहीं अगर मारुति Brezza का आप ZXI variant लेते हैं तो उसकी जो एक शोरूम कीमत है वो है दस लाख छियासी हज़ार रुपये और ये गाड़ी बेसिक किट के साथ आपको ऑन रोड पड़ती है लगभग बारह लाख पैंसठ हज़ार रुपये की, यानी कि पैंतालीस हज़ार का जो फर्क है वो दोनों ही गाड़ियों की ऑन रोड कीमत में है। अब सबसे आसान तरीका यही है कि कौन सी गाड़ी लें नहीं लें, उसके लिए आप पहले अपनी रिक्वायरमेंट सेट कर लें कि अगर आपको बड़ी गाड़ी चाहिए तो आप सीधे तौर पे मारुति Grand Vitara की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि बढ़िया features के साथ में और बढ़िया प्राइस के साथ में मारुति Grand Vitara का जो base model है वो आपको मिलता है। लेकिन अगर आपको फीचर लोडेड गाड़ी चाहिए जिसमें कि आपको एक भी पैसा ना लगाना पड़े तो आप भाई मारुति Brezza की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि मारुति Brezza अगर चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये महंगी भी है तो उसमें जो features हैं वो भी भाई आपको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। अब अगर मैं पैसे की बात करूं कि ये features कितने क्या पैसे के हैं, तो हम नॉर्मली सी चीज़ लगा लेते हैं कि जो तीस हज़ार में एलॉय व्हील्स हैं वो शायद आपको पड़ेंगे, दो हज़ार में रियर कैमरा आप मान लीजिए, दो हज़ार का रियर वाइपर मान लीजिए, बीस हज़ार के क्रूज कंट्रोल्स मान लीजिए, पैंतीस हज़ार का जो टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो आप लगा लीजिए, पैंतीस हज़ार की सनरूफ लगा लीजिए और दो हज़ार की पार्सल ट्रे लगा लीजिए। उसके अलावा जो यूएसबी पोर्ट वगैरह है उसको मैं नहीं लगाता हूँ, फिर भी लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये के जो features हैं वो भाई मारुति Brezza में आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं, जबकि Grand Vitara में चारों पहिए में जो डिस्क ब्रेक हैं वो आपको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं और जो सेंटर आर्मरेस्ट है वो आपको एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। उसकी कीमत अगर टोटल मिला के मैं बीस हज़ार भी मानूं फिर भी एक लाख रुपए के ज़्यादा features आपको मारुति Brezza में भाई यहाँ पे मिल रहे हैं। तो मेरे हिसाब से मारुति Brezza ज़्यादा value for money कहीं ना कहीं साबित हो सकती है। लेकिन अगर आपको बड़ी गाड़ी चाहिए यानी कि मिड साइज एसयूवी चाहिए, बड़े टायर्स के साथ में चाहिए, तो आप मारुति Grand Vitara की तरफ जा सकते हैं। और जो base model है वो भाई hundred percent value for money है और मारुति Brezza का जो ZXI variant है वो भी hundred percent value for money है। कोई सी भी गाड़ी में ऐसा नहीं है कि आपको जितने पैसे आप पे कर रहे हो उससे कम features मिल रहे हैं। गाड़ी आप कोई सी भी ले लो, दोनों ही value for money है, लेकिन आपकी जो रिक्वायरमेंट है उनको पहले सेट कर लीजिए कि आपको अपनी गाड़ी में क्या-क्या चाहिए। पैसा आपका है, चॉइस आपकी है, जो भी गाड़ी आप लेना चाहें भाई निसंकोच होके ले सकते हैं। दोनों ही बढ़िया गाड़ियां मारुति की तरफ से मार्केट में दे दी गई है। तो यही था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।